अमेठी प्रशासन द्वारा मतगणना कराने की तयारियां पूरी जिले में फैली कुरोना महामारी से हो रहे हाहकार के बीच आगामी दो मई को 30 तरिय पंचायत सामाने निर्वाचन 2021 के तहत हुई मतदान की मतगणना कराई जाएगी इसके लिए जनपद के सभी 13 ब्लॉक्स में मतगणना स्थलों की तयारी की जा रही है वही पर जनपद मुख्याले गौरी गंजिस्तित मनीशी महिला पीजी कॉलेज में मतगणना करने है तू करिमिकों को दी जा रही है ट्रेनिंग ऐसे में मतगर्णा स्थलों पर तयारियों का जाइजा लेने के लिए आज पुलीस अधिक शक दिनेश सिंग एवं जिला अधिकारी अरुन कुमार संयुक तरूप से निकले जहां पर वो सबसे पहले जामो ब्लॉक स्थितिराज की इंटर कॉलेज पहुँचे जहां पर तयार पूरी कर ली गई हैं और सभी SDM अपने अपने तैसील क्षेतर में मतगर्णा स्थलों की तैयारियां पूरी करा रहे हैं इसके लिए पूर्व में बैठके की जा चुकी हैं आज मेरे और पुलीस अधिक शक महोदे के द्वारा निरिक्षन भी किया जा रहा है COVID-19 प्रोटोकॉल को लेकर उतरप्रदेश निर्वाचन आयोग द्वारा जारी गाइडलाइन्स का पालन कराया जाएगा आमेठी में दो तरह के मामले मौजूद हैं जिसमें एक ऐसे मामले हैं जिनमें कही ग्राम पंचायतों के पृत्याशियों की मृत्यू हो जाने के बा पर एक मही को पुन मतदान कराया जाएगा प्रत्याशियों की मृत्यू वले स्थानों पर अलग से गाइडलाइन्स जारी हुई हैं वही मौके पर मौजूद पुली सदिक्षक ने बताया कि मतगर्णा के दोरान सुरक्षा की द्रिष्टी से हमने 30 तरिये सुरक्षा विव करना है वो वहीं पर रहेंगे किसी भी प्रत्याशियों मेजिंटों को माचिस बीडी सिगरेट गुटका स्याही मोबाइल फोन और कैमरा ले जाने के लिएस पश्ट रूप से मनाई होगी और यह चेकिंग करने के बाद ही उनको प्रवेश दिया जाएगा सब्सक्राइब कर लिए और इसमें जितनी भी इसपेशली जो कोविट प्रोटकॉल है उसको लेते भी गाइड लाइन जारी किये जैसा कि मानी आयोग ने का है सब्सक्राइब की जारी है और चुनाओ के दोरान कहीं कुछ दिक्कते आएं थी अब हो चुनाओ का हुए देखिए दो तरह के कैसे हैं इसमें मानी आयोग को जफन निदेश आया है कि जहां पर हमारे लॉन लॉन लॉटर की यश्यू हो रहा है तो वहां पर यह एक तारिक सब्सक्राइब